बॉलिवुड की बहतरीन अभीनेत्रियों में से एक श्री देवी ने साल 2018 में दुनिया को अलविदा कह दिया था लेकिन उनकी यादे आज भी फैन्स और बॉलिवुड स्टार्स के दिलों में ताजा है श्री देवी ने फिल्म इंडस्ट्री को एक नई पहचान दी थी और अपने अभिने से साबित किया था कि ऐसा कोई रोल नहीं है जिसे वो परफेक्ट तरह से नहीं निवा सके श्री देवी का असली नाम श्री अम्मा अयंगर अयप्पन था उन्होंने चार साल की उम्र में अपना अक्टिंग डेब्यू किया था श्री देवी ने बतोर चाइल्ड आर्टिस्ट 1960 में आई फिल्म थुनेवन में भगवान मुरुगन की भूमिका निभाई थी हिंदी, तमिल, तेलगू, मल्यालम और कनट फिल्मों में काम कर चुकी श्री देवी फैंस को कई यादगार फिल्में दी लेकिन क्या आपको पता है कि श्री देवी ने मात्र 13 साल की उम्र में सूपर स्टार रजनी कांट की सौतेली मा का किरदार निभाया था ये फिल्म थी डारेक्टर के बालचंदर की मुंद्रू मुदिचू इस फिल्म में रजनी कांथ और कमल हसन ने श्री देवी के साथ काम किया था फिल्म में श्री देवी का किरदार रजनी कांथ के किरदार के पिता से शादी कर लेता है उस समय रजणीकान्थ की उम्र 25 साल थी और 13 साल की श्रीदेवी उनकी सौतेली मा के रोल को निभा रही थी इतना ही नहीं माना जाता है कि फिल्म मुंदरू मुदिचू के लिए श्रीदेवी को रजणीकान्थ से ज्यादा पैसे दिये गए थे श्रीदेवी की फीज इस फिल्म के लिए 5,000 रुपे थी जबकि रजनी कान्थ को 2,000 रुपे मिले थे उस समय कमल हसन इंडस्ट्री के बड़े आक्टर्स में शुमार किये जाते थे और उन्हें इस फिल्म के लिए 30,000 रुपे दिये गए थे एक इंटर्व्यू के दोरान श्रीदेवी ने बताया भी था कि कैसे रजनी कान्थ बड़ा नाम कमाना चाहते थे रजनी कान्थ श्रीदेवी की मा से बेहद करीब थे वो रजनी को अपने बेटी की तरह प्यार करती थी इतना ही नहीं श्री देवी और रजनी कांथ की दोस्ती भी बहुत गहरी थी श्री देवी और रजनी कांथ ने लगबग 20 फिल्मों में साथ काम किया था माना जाता है कि फिल्म राना के शूटिंग के दोरान जब रजनी कांथ की तबियत खराब हुई थी तो वे अस्पताल में भरती हुए थे तब श्री देवी को खबर मिलने पर वे बहुत परिशान हुई थी और उन्होंने शीर्टी साई बाबा को याद कर रजनी की तबियर ठीक होने की दुआ मांगी थी और उनके लिए व्रत भी रखा था उन्होंने बिना किसी को बताए पूने के साई मंदिर में जाकर दुआ की थी और रजनी के ठीक होने के बाद ही लोगों को इस बारे में बताया था